एकदम कुरकुरी करारी क्रंची जबरदस्त टेस्टी महाराष्ट्र की स्पेशल kothimbir vadi बनेंगी इस ट्रिक से एकदम परफेक्ट। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ सुपर क्रिस्पी क्रंची महाराष्ट्र की बहुत ही फेमस और बनाने में एकदम सिंपल और आसान kothimbir vadi. बहुत ही टेस्टी और बहुत हेल्दी रेसिपी है। इसको मैंने आज इतना सिंपल बना दिया है कि ना तो आपको इसको स्टीम लेना पड़ेगा, ना आपकी kothimbir vadi तेल सोखेंगी। परफेक्ट क्रिस्पी कुरकुरी और जालीदार बनेंगी इस नई ट्रिक से। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं पारुल, कुक विद पारुल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। एकदम नए तरीके से सुपर टेस्टी क्रंची और कुरकुरी करारी kothimbir vadi बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिया है हरा भरा फ्रेश 2 बंच हरा धनिया। हरा धनिया की जो मोटी मोटी पीछे की डंठल होती है ना, वो सारी हम हटा देंगे और इस तरह से हरा धनिया को बढ़िया से धो करके अच्छे से साफ करके पानी पोंछ करके हम ले लेंगे। इस kothimbir vadi का जो मेजर स्वाद है और जो उसके इंग्रेडिएंट है वो ही उसकी सबसे ज्यादा जान है टेस्ट लाने में। तो जो हरे धनिया हम इसमें डालने वाले हैं उसका टेस्ट जबरदस्त आता है। बहुत ही बढ़िया स्नैक्स है, बनाना एकदम मैंने कर दिया है इसको आसान। अभी आप जैसे देखेंगे लगभग 150 से 200 ग्राम के करीब हमें हरा धनिया चाहिए होगा। अब इसको हमें यहाँ काटना है फाइन, ज्यादा मोटा नहीं काटेंगे और बहुत ज्यादा बारीक भी नहीं। इस तरह का हमें हरे धनिया को काटना है। अच्छा, जो मोटी मोटी डंठल इसकी निकली है ना, उन्हें फेंकिएगा मत, उनको आप ग्रेवी वगैरह में यूज कर सकते हैं, बढ़िया सी चटनी भी बना सकते हैं। लीजिए, मैंने सारे हरे धनिए को बिल्कुल बढ़िया से कट कर लिया है। ये देखिए, आज ये kothimbir vadi एकदम क्विक वाले तरीके से बना रही हूँ, जिससे आपको रिजल्ट एकदम जालीदार और परफेक्ट मिलेगा। तेल बिल्कुल भी नहीं सोखेंगी, एकदम ऊपर से क्रिस्पी अंदर से सॉफ्ट बनेगी। अब हम लेंगे एक बड़ा बोल और इसमें मैं ले रही हूँ 1.5 कप besan. घर का कोई भी कटोरी या कप आप सेट कर ले, उसी अनुसार से आप माप लें। तो 1.5 कप हो गया besan. इसमें मैं डाल रही हूँ अपनी kothimbir vadi को एकदम कुरकुरा बनाने के लिए एक सीक्रेट चीज, और वो है चावल का आटा। 2 बड़ा चम्मच चावल का आटा डाल लीजिएगा, एकदम कुरकुरा टेस्ट आएगा, बहुत ही बढ़िया क्रिस्पी हमारी बड़ी तैयार होंगी। यदि नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं, बगैर इसके भी आप तैयार कर सकते हैं। अब इसमें हम डालेंगे 1/4 छोटी चम्मच हल्दी और स्वाद अनुसार नमक। अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसका हमें तैयार करना है पतला घोल, तो एक साथ पानी बिल्कुल नहीं डालेंगे, धीरे धीरे करके पानी डालेंगे और इस तरह से एक विस्कर से या चम्मच से इसको मिलाते जाएंगे। इससे क्या होगा, गुठली नहीं पड़ेगी, आपको बिल्कुल मेहनत नहीं पड़ेगी इसका घोल तैयार करने में। एक साथ पानी डाल देंगे, गुठली बन जाएंगी और फिर बहुत देर तक आपको उन्हें ठीक करना पड़ जाएगा। जैसे दूध की कंसिस्टेंसी होती है ना, मठा या दूध, बिल्कुल उस कंसिस्टेंसी का पतला घोल हमें इसका तैयार करना है। जैसे मैं कर रही हूँ ना, ऐसे ही कीजिएगा।
ये देखिए एकदम बढ़िया लम फ्री घोल हमारा तैयार हो गया। तो 1.5 कप बेसन और 2 चम्मच जो मैंने चावल का आटा लिया उसके अनुसार लगभग 1 गिलास भरकर मैंने इसमें पानी का यूज किया है। अगर कप से बोलूं तो 1.5 कप बेसन के लिए लगभग दुगना पानी हमें डालना होगा। तो इसको रखते हैं अभी अलग और फटाफट देखते हैं नेक्स्ट स्टेप। अब आप लीजिए एक इस तरह का खलबत्ता और इसमें मैं ले रही हूँ 3 से 4 हरी मिर्च, 7-8 कली लहसुन की और 1 छोटी चम्मच जीरा। बिल्कुल बढ़िया से दरदरा सा इसका एक पेस्ट तैयार करेंगे। चाहे तो आप मिक्सी में भी कर सकते हैं, पल्स पर पीस लीजिएगा। मैं इसमें कर रही हूँ, एकदम दरदरा दरदरा सा इसका पेस्ट तैयार हो जाएगा, ज्यादा फाइन नहीं करेंगे तभी ना वो जब आप बड़ी खाएंगे तो उसमें वो टेस्ट आएगा बढ़िया। और अगर आप ये kothimbir vadi Ganesh Chaturthi पर बनाना चाहते हैं तो इसमें लहसुन मत डालिएगा, बाकी प्रोसेस पूरा सेम रहने वाला है, तो आप इसे भोग में भी यूज कर सकते हैं। लीजिए ये भी हमारा रेडी हो गया है। फटाफट से गैस पर चढ़ाएंगे एक कढ़ाई। कढ़ाई में डालेंगे 2 छोटी चम्मच तेल। तेल को बढ़िया से गर्म होने देंगे और तेल के गर्म होते ही इसमें जाएगा 1 छोटी चम्मच जीरा, 2 पिंच हींग। हींग का टेस्ट बहुत ही मस्त आता है बड़ी में। और इस स्टेज पर इसमें हम डालेंगे हमारा क्रश किया हुआ लहसुन और हरी मिर्च वाला पेस्ट। साथ ही यहाँ पर अब डालेंगे कुछ मसाले, 1 छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर, 2 छोटी चम्मच धनिया पाउडर और साथ में डालेंगे 2 बड़ा चम्मच सफेद तिल। तिल में होता है ढेर सारा कैल्शियम और kothimbir vadi में तो जरूर पड़ता है। साथ ही यहाँ पर मैं डाल रही हूँ 3 बड़ा चम्मच दरदरी कुटी हुई मूंगफली। सींगदाने को हल्का सा रोस्ट करके मैंने इस तरह दरदरा इसका पाउडर बना लिया था, इसको यहीं डाल देंगे। महाराष्ट्रियन रेसिपीज का एक सबसे इंपॉर्टेंट एलिमेंट होता है मूंगफली, तो ये आप जरूर डालें, एकदम बढ़िया फ्लेवर आता है बड़ी में। और बस 1 मिनट भूनने के बाद इसमें हम डालेंगे हमारा तैयार बारीक कटा हुआ हरा धनिया। और सारा धनिया यहाँ डाल करके 1 से 2 मिनट इसको लो मीडियम फ्लेम पर थोड़ा भून लेंगे। आप देखेंगे कि धनिया बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएगा। फिर जो kothimbir vadi में टेस्ट आएगा मजा ही आ जाएगा। जनरली जो ट्रेडिशनल तरीका होता है उसमें बहुत ज्यादा समय लग जाता है और हमें स्टीम लेना पड़ता है। उसके बाद कभी कभी सही तरीके से वो स्टीम अगर नहीं हो पाती है तो गीला गीला रह जाता है और फिर जब आप फ्राई करते हैं तो वो तेल सोख लेती है, उतनी जालीदार और क्रिस्पी नहीं बनती। ये वाला जो तरीका है बिल्कुल नो फेल वाला और झटपट, लेकिन टेस्ट में कोई कंप्रोमाइज नहीं। हल्का सा भूनने के बाद अब इसमें हम डालेंगे हमारा तैयार बैटर। जो घोल अभी तैयार किया था ना बेसन का, सारा धीरे धीरे करके डालते जाएंगे और मिक्स करते जाएंगे। फ्लेम को लो मीडियम रखेंगे और लगातार चलाते हुए इसको थोड़ा गाढ़ा करेंगे। चलाएंगे जरूर जिससे लम्स ना बने। और जैसे अभी आप देख रहे हैं कितना आसान है ना इसको बनाना, फटाफट फटाफट बस मिक्स करते जाइए। और यहीं पर मैं बढ़िया से फ्लेवर के लिए इसमें डाल रही है थोड़ा सा नींबू का रस। आप चाहें तो अगर आपको थोड़ा मीठेपन पर फ्लेवर पसंद हो तो थोड़ी चीनी भी इसमें डाल सकते हैं। अभी जगह जगह बारिश भी हो रही है, मौसम भी बदल रहा है, गणपति बप्पा भी आने वाले हैं, तो आप इसे जरूर ट्राई करें। और जैसे मैंने बताया अगर गणपति जी के लिए बना रहे हैं तो लहसुन वगैरह मत डालिएगा, शुद्धता से बनाइएगा।
और ये देखिए सिर्फ 3-4 मिनट में ही आप देख सकते हैं मिक्स पूरा गाढ़ा होने लगा है और साइड से छोड़ रहा है कढ़ाई को। ये इंडिकेशन है कि बढ़िया हमारा मिक्स तैयार है kothimbir vadi के लिए। तो गैस को ऑफ कर देंगे। अब यहाँ पर मैंने लिए एक स्टील की थाली, थाली पर थोड़ा सा तेल डालेंगे, उसे ग्रीस कर लेंगे। अब डालेंगे थोड़े से सफेद तिल, इस तरह से स्प्रिंकल कर दें, इससे लुक बहुत बढ़िया आता है बड़ी में। और सारे मिक्स को इसके ऊपर ट्रांसफर कर देंगे। अब एक गिलास या कटोरी की मदद से ऊपर से इसे इवन करेंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं कि मैंने कोई स्टीम नहीं ली है, सिंपल आप इसी तरह से थाली में जमाइए, 100% परफेक्ट जमेंगी और जो इसका रिजल्ट आएगा वो भी कहीं ज्यादा बेहतर आएगा। अब इसे सिर्फ आप रखिए 20 से 25 मिनट के लिए इसी तरह ठंडा होने, उसी में ये बिल्कुल बढ़िया से जमकर सेट हो जाएगी। और ये देखिए मिनटों में ही हमारा kothimbir vadi के लिए मिक्सर बिल्कुल तैयार। ये देखिए परफेक्ट सेट हो गया है। तो बस इसको निकालने के लिए आप थाली को इस तरह से कीजिए उल्टा, हल्का सा करेंगे टैप और धीरे से प्लेट को उठा लेंगे। बहुत बढ़िया, आप देख सकते हैं एकदम परफेक्ट सेट हुई है हमारी kothimbir vadi. ये देखिए छूने से ही पता चल रहा है ना, एकदम परफेक्ट है, बिल्कुल भी गीली नहीं है, परफेक्ट सेट हो गई। अब यहाँ आप लीजिए एक नाइफ और अपने मन चाहे तरीके से छोटे साइज बड़े साइज जैसे चाहे उसे कट हम कर लेंगे। मैं ट्रेडिशनली जिस तरह से बनाई जाती है, जो शेप होती है वैसी कट कर रही हूँ, मीडियम साइज में, बिल्कुल इस तरह। और ये देखिए कितनी आसानी से निकल गई। ये देखिए परफेक्ट टेक्सचर आया है ना, एकदम आसान नो फेल वाला तरीका। अब सबसे अच्छी बात, इसको आप इसी तरह भी चटनी के साथ खा सकते हैं अगर आप इसे फ्राई वगैरह बेक वगैरह नहीं करना चाहते और इसको स्टोर करना चाहते तो इस स्टेज पर एक एयर टाइट बॉक्स में भर करके फ्रिज में रख लीजिए। ये पूरे एक हफ्ते चल जाएंगी, बिल्कुल खराब नहीं होंगी। चलिए अब फटाफट से इसको मैं करने वाली हूँ फ्राई। बनाएंगे एकदम महाराष्ट्र स्टाइल कुरकुरी करारी kothimbir vadi. गैस पर एक कढ़ाई में तेल चढ़ाएंगे, अच्छे से तेल को गर्म कर लेंगे मीडियम फ्लेम पर। बस यहाँ फ्राई करते वक्त एक ही चीज का ध्यान रखें कि फ्लेम को आपको मीडियम हाई रखना है, बिल्कुल भी लो फ्लेम पर इसे फ्राई ना करें। मीडियम हाई फ्लेम पर ही मिनटों में ये गोल्डन एकदम फ्राई हो जाते हैं। बहुत ज्यादा भी आपको देर तक फ्राई करने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि पहले से ही बेसन पका हुआ है। अब जैसे मैं फ्राई कर रही हूँ, आप इसे शैलो फ्राई कर सकते हैं, आप तवे पर हल्का सा ऑयल डालकर इसी तरह से उलटते पलटते सेक भी सकते हैं और एयर फ्रायर या ओवन में बेक भी कर सकते हैं। 180 degree Celsius pre heated oven में आप लगभग 10-12 मिनट के लिए बेक कर लें। और इस तरह से उलटते पलटते बढ़िया से गोल्डन क्रिस्पी कुरकुरी सी बड़ी हम फ्राई करेंगे। ये देखिए एकदम बढ़िया कलर आ गया है, देख सकते हैं आप, परफेक्ट टेक्सचर लुकिंग मजेदार बनी है ना, एकदम कुरकुरी, बहुत ही प्यारा कलर भी आया है जैसे कि आप देख सकते हैं, परफेक्ट जालीदार है और बिल्कुल भी तेल नहीं सोखा है, आप ये देख सकते हैं। और इसी तरह सारी kothimbir vadi को फ्राई कर लेंगे।
तो ये लीजिए, बिल्कुल तैयार है हमारे नए तरीके से बनने वाली बहुत बहुत टेस्टी, डिलीशियस, यमी और कुरकुरी क्रंची kothimbir vadi. ये देखिए, मैं आपको तोड़कर दिखा रही हूँ, आप देख सकते हैं अंदर से सॉफ्ट और ऊपर से क्रिस्पी, परफेक्ट kothimbir vadi तैयार हुई है, जिसको मैंने यहाँ सर्व किया है चटनी और सॉस के साथ, साथ में फ्राइड मिर्च के साथ। मजा आ जाएगा, यकीन मानिए। 100% मस्ट ट्राई रेसिपी है और इसको अब मैंने कर दिया है बनाना बहुत ही आसान। आप जरूर जरूर बनाइए, आपको मजा आ जाएगा खाकर। महाराष्ट्र का तो बहुत ही फेमस स्नैक है। जब आप इस तरह बनाएंगे आपके लिए एकदम आसान भी होगा, लंबा चौड़ा प्रोसीजर नहीं है, फटाक से बना लीजिए और भूख में एंजॉय कीजिए इस मस्त वाले कुरकुरे क्रंची स्नैक को। मुझे भी रुका नहीं जा रहा है, मेरी फैमिली भी वेट कर रही है, तो मैं ये सर्व करने वाली हूँ अपनी पूरी फैमिली को गर्मा गर्म चाय के साथ। आप जरूर बनाएं और मुझे जरूर बताएं कैसी लगी आपको आज की ये झटपट kothimbir vadi की रेसिपी। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है फ्रेंड्स तो प्लीज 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 वीडियो को लाइक, शेयर और आपके अपने चैनल कुक विद पारुल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching cook with Parul. जय हिंद, जय भारत।